हाय फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं कि वैल्यू ऑफ polynomial, मतलब polynomial का वैल्यू क्या होगा x equal to alpha पे, ठीक है। तो देखो करें the value of polynomial p x at x equal to alpha is putting the value of x equal to alpha in polynomial px and it is denoted by p alpha। देखो क्या हो रहा है, वैल्यू ऑफ polynomial मतलब polynomial का वैल्यू क्या है समझो अच्छा से। देखो यहाँ पे हम मान लेते हैं कि हमारा कोई एक polynomial px है, ठीक है, polynomial px है। यदि अगर हमको यदि अगर हमको x equal to x equal to alpha पे polynomial px का वैल्यू को यदि हमको फाइंड आउट करना है कि x equal to alpha पे polynomial px का वैल्यू क्या होगा, तो हम क्या करेंगे कि जो x equal to alpha का जो अल्फा के वैल्यू है उसे polynomial px में पुट कर देंगे, ठीक है। और जो भी वैल्यू आएगा, ठीक है, जो भी वैल्यू आएगा वह हमारा क्या होगा, वह हमारा होगा कि x equal to alpha पे हमारा वो polynomial का वैल्यू होगा, ठीक है, जिससे हम लोग डिनोट करते हैं p alpha से, ठीक है। इसे और आप बेटर समझ पाओगे कैसे, एग्जाम्पल के हेल्प से, ठीक है। सपोज लेते हैं कि देखो if p x equal to three x square minus five x plus six, find find P two, ठीक है। तो देखो जैसे आपका पी एक्स ये क्या है, देखो ये आपका जो है एक polynomial है, ठीक है, polynomial है। अब आपको क्या करना है कि देखो पी टू का मतलब क्या इस डिनोट करते हैं, मतलब x equal to ये कितना हो गया, टू हो गया, x equal to to हुआ। इसका मतलब हो गया यहाँ पे पी टू से हम लोग डिनोट करते हैं कि अगर मुझे इस polynomial px का value x equal to alpha पे फाइंड करना हो तो हम क्या करेंगे, इस टू के वैल्यू को इस x के जगह पे x के प्लेस पे पुट करेंगे और जो भी वैल्यू आएगा वह क्या होगा, x equal to to पे वह हमारा क्या होगा, वैल्यू होगा, ठीक है, polynomial का वैल्यू होगा। चलो पुट करते हैं, ठीक है। तो देखो तो पी टू तो थ्री इंटू एक्स का वैल्यू कितना है, टू है, टू का square five into two plus six, ठीक है। तो देखो थ्री और टू टू जा टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर होता है, ठीक है, और फाइव टू जा टेन प्लस सिक्स, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है, माइनस टेन प्लस सिक्स, तो आपका कितना हो गया, तो आपका हो गया ट्वेल्व प्लस सिक्स कितना हो गया आपका एटीन, एटीन में से टेन गया आपका एट हुआ, ठीक है, एट हुआ। इसका मतलब हुआ, देखो इसका मतलब ये भी समझ समझ जाओ इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस क्या होता है। देखो मतलब x equal to X S x equal to two पे polynomial पी एक्स का, या polynomial पी एक्स का जो वैल्यू होगा कितना होगा, एट होगा, ठीक है। एक और एक दो क्वेश्चन और लेते हैं, ठीक है। मान लेते हैं दूसरा क्वेश्चन है हमारा इफ इफ क्यू एक्स, ठीक है, if Q x equal to x square minus of two root two x plus one, find find Q two root two, ठीक है। तो देखो सेम कंडीशन है, देखो इसको हम क्यू टू रूट टू से डिनोट करते हैं, लेकिन हमको क्या फाइंड आउट करना है कि x equal to two root two पे, टू रूट टू पे x equal to two root two पे इस polynomial क्यू एक्स का वैल्यू क्या होगा, मतलब x equal to two root पे polynomial क्यू एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो हम क्या करेंगे, सिंपली x equal to जो भी टू रूट टू है उसको polynomial में पुट करेंगे at the place of x, ठीक है। तो Q two root two equal to two root two का square minus two root two into जो होता है एक्स है, तो two root two plus one, ठीक है। तो देखो तो टू का स्क्वायर कितना होगा, इसको अलग कर सकते हो, देखो टू का स्क्वायर उसके बाद रूट टू का स्क्वायर ऐसे कर सकते हो ना, माइनस टू, देखो टू इंटू टू फोर और root two into root two कितना होता है आपका, क्या होता है टू होगा। कैसे अभी समझा दूँ, चलो देखो यहाँ पे देखो root two into root two, देखो रूट जो भी चीज़ रूट होता है इसको कैसे लिखते हैं, वन बाई टू होता है इंटू टू का पावर वन बाई टू। देखो यहाँ पे बेस सेम है, जब आप टू को कॉमन कर लोगे इसके बेस, इसके पावर को पावर में ही ऐड कर देना, ठीक है, one by two plus one by two, ठीक है। तो देखो तो टू इसका एलसीएम लोगे तो टू आएगा, तो वन प्लस वन मीन्स हो गया आपका कितना, टू का power two by two, two से टू कैंसिल हो गया, टू आ गया, वही चीज़ है आपका टू आ गया, ठीक है, प्लस वन, तो टू का square four into root two का square two minus of eight plus one, eight minus eight plus one, तो एट एट से कैंसिल हो गया, बचा कितना आपका वन आ गया, ठीक है। तो यह वन क्या आया है, वन जो आया है x equal to two root पे polynomial क्यू एक्स का वैल्यू कितना हुआ आपका वन हुआ, ठीक है। एक और क्वेश्चन ले लेते हैं ताकि आपका और प्रॉब्लम क्लियर हो जाए इस पे। देखो एक और क्वेश्चन है आपका, मान लेते हैं कि if if r equal to r x equal to five x minus four x square plus three, ठीक है, तो आपको फाइंड करना है आर माइनस वन। देखो आर माइनस वन इसका मतलब तो माइनस वन हम तो आर माइनस वन क्या करते हैं, इसके रिप्रेजेंट करते हैं, इसका मतलब होता है x equal to minus one, कि x equal to minus one पे आपको polynomial are x की वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो क्या करोगे, सिंपल सा फंडा है कि जो माइनस वन है, माइनस वन के माइनस वन को आप polynomial are x में एक्स के प्लेस पे पुट करोगे, ठीक है। और जो भी वैल्यू आएगा इसका मतलब है x equal to minus one पे polynomial का, polynomial are x का वैल्यू होगा, ठीक है। तो आर माइनस वन, देखो फाइव इंटू एक्स का वैल्यू कितना, minus one, minus four into minus one का स्क्वायर प्लस थ्री, ठीक है। तो देखो, तो five into minus one five, उसके बाद देखो आप जानते हो माइनस का स्क्वायर कितना होता है आपका वन होता है। क्यों नेगेटिव क्यों नहीं होगा, क्योंकि देखो अब minus one into minus one कितना होगा, वन इंटू वन वन हो गया, और माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस होता है। या एक और बात जान जाओ कि अगर नेगेटिव हो लेकिन अगर उसका पावर जो है इवन हो, that means वो आपका पॉजिटिव आएगा। अगर ऑड हो गया पावर तो इसका मतलब आपका नेगेटिव आंसर आएगा, ठीक है। तो देखो माइनस फाइव, उसके बाद उसके बाद one into minus four means minus four plus three, तो minus four minus minus five minus four कितना हुआ, माइनस नाइन हो गया, क्योंकि सेम साइन है इसलिए ऐड होगा, और जो साइन होगा negative plus three equal to जो होता है कितना हुआ, माइनस सिक्स हुआ, ठीक है। माइनस सिक्स क्या आया, माइनस सिक्स जो है x equal to x equal to minus one पे polynomial are x का वैल्यू कितना आया, माइनस सिक्स आया। अगर।